Welcome to our channel Pwn Physics. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Fleming Right Hand Rule. जो Fleming Right Hand Rule का जो हम यूज किया जाता है वो इंड्यूस करंट के डायरेक्शन बताने के लिए यूज किया जाता है। जैसे हमने लेंज लॉ की हेल्प से इंड्यूस करंट की डायरेक्शन बताई थी, तो एक और मेथड है हमारे पास इंड्यूस करंट की डायरेक्शन बताने के लिए, वो है Fleming Right Hand Rule. तो देखिए, समझते हैं Fleming Right Hand Rule हमें क्या बताता है। Fleming Right Hand Rule, जैसे आपके पास फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल होता है जो आपको फोर्स की डायरेक्शन बताता है, ऐसे ही Fleming Right Hand Rule आपको इंड्यूस करंट की डायरेक्शन बताता है। नोटेशन ध्यान से देखिए Fleming Right Hand Rule के लिए। यहाँ पर हमारे पास जो फर्स्ट फिंगर जो है वो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करती है। जिस डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड है उसमें आपने अपने इस इंडेक्स फिंगर, फर्स्ट फिंगर को सेट करना है। जिस डायरेक्शन में कंडक्टर मूव कर रहा है, मोशन में है, उस डायरेक्शन में आपने अपने इस थंब को सेट करना है। और जो थर्ड फिंगर, ये that is central finger, जिस डायरेक्शन में भी आएगी, इन दोनों फिंगर्स को सेट करने के बाद वो हमारे पास इंड्यूस्ड करंट की डायरेक्शन हो जाएगी। उस डायरेक्शन में वहाँ पे करंट इंड्यूस्ड होगा। तीनों के तीनों एक दूसरे के म्यूचुअली परपेंडिकुलर होना चाहिए, इस बात का खास ध्यान रखना है। ऐसे नहीं है कि आप अपनी तरफ से ऐसे ही कुछ कुछ कर रहे हैं, तीनों एक दूसरे के म्यूचुअली परपेंडिकुलर होने चाहिए। तीनों के बीच में 90 डिग्री का एंगल होना चाहिए आपस में, इन दोनों के बीच में भी, इन दोनों के बीच में भी, सभी के बीच में। इस बात का आपने ध्यान रखना है। तो जिस भी डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड है उसमें आपने इंडेक्स फिंगर को सेट करना है। जिस डायरेक्शन में कंडक्टर मूव कर रहा है उस डायरेक्शन में थंब को सेट करना है। तो जिस डायरेक्शन में आपकी सेंट्रल फिंगर आएगी वो डायरेक्शन हो जाएगी हमारे पास इंड्यूस करंट की। समझते हैं एक एग्जाम्पल से। जैसे मान लीजिए आपके पास कोई मैग्नेट है, या आपके पास कोई मैग्नेट है, ये इसका नॉर्थ पोल इधर, साउथ पोल इधर, या आपके पास कोई दूसरी मैग्नेट है, ये आपके पास कोई दूसरी मैग्नेट है, और ये उसका साउथ पोल और ये उसका नॉर्थ पोल। तो मैग्नेटिक फील्ड की जो डायरेक्शन हो जाएगी वो किधर की साइड हो जाएगी, नॉर्थ टू साउथ। ये आपके पास हो जाएगी इसकी डायरेक्शन मैग्नेटिक फील्ड की, नॉर्थ टू साउथ। ओके, अब आपके पास जो है कंडक्टर जो है वो मान लीजिए आपके पास आप उस कंडक्टर को पीछे की साइड या आगे की साइड लेकर के आ रहे हो। एक्चुअल में क्या है, थ्री डायमेंशन पिक्चर है। तो जैसे ये आपके पास मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन होगी, आप उस कंडक्टर, ये जो आपके पास कंडक्टर है, आप इस मैग्नेटिक फील्ड के अंदर उसको अंदर की साइड लेकर के जा रहे हैं, अंदर की साइड उसको लेकर के जा रहे हैं। तो मोशन की डायरेक्शन किधर की साइड, अंदर की साइड। ऐसे दिखा रहा हूँ उस कंडक्टर को, उस कंडक्टर को आप अंदर की साइड, ये आपके पास जो कंडक्टर है जिसके अंदर करंट इंड्यूस होगा, हमें पता है जहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड वेरी करेगा वहाँ पर करंट इंड्यूस होता है, मैग्नेटिक फ्लक्स जहाँ पर वेरी करता है।
तो जब आप इस कंडक्टर को अंदर की साइड लेकर के जाओगे तो यहाँ पर एरिया जो है वो चेंज होगा, एरिया चेंज होगा तो यहाँ पर मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होगा, मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होगा तो इसके अंदर करंट इंड्यूस होगा। तो करंट इंड्यूस होगा किस डायरेक्शन में इंड्यूस होगा, आप जरा ध्यान से देखिए, जो हम बता रहे थे Fleming Right Hand Rule. जिस डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड है उस डायरेक्शन में इंडेक्स फिंगर, मैग्नेटिक फील्ड की ये डायरेक्शन है। जिस डायरेक्शन में आप कंडक्टर को मूव करा रहे हो उस डायरेक्शन में थंब को, तो थंब अब कंडक्टर आपके किधर की साइड लेकर के जा रहे हो, अंदर की साइड लेकर के जा रहे हो, अंदर की साइड लेकर के जा रहे हो तो आपके पास मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन, ये मोशन की डायरेक्शन, जिस डायरेक्शन में आप कंडक्टर को लेकर के जा रहे हो तो मैग्नेटिक फील्ड किधर की डायरेक्शन में इंड्यूस होगा, इसके अंदर अपवर्ड, अपवर्ड डायरेक्शन में इंड्यूस होगा। तो यहाँ पर इसके अंदर करंट जो इंड्यूस होगा वो किधर की साइड, अपवर्ड डायरेक्शन में वहाँ पर आपको इंड्यूस करंट की डायरेक्शन देखने को मिलेगी। सेम ऐसे ही अगर आप इस कंडक्टर को बाहर की साइड लेकर के आ रहे होते, अगर आप इस कंडक्टर को बाहर की साइड लेकर के आ रहे होते उस केस में क्या होता है, ये मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन, ये मोशन की डायरेक्शन, आप इस कंडक्टर को बाहर की साइड लेकर के आते, उस केस में जो इसमें करंट जो इंड्यूस होता है वो किस डायरेक्शन में इंड्यूस होता, डाउनवर्ड डायरेक्शन में, वहाँ पर करंट इंड्यूस हमें देखने को मिलता। तो ये होता आपके पास Fleming Right Hand Rule. Okay, thank you.